उत्पत्ति अध्याए 43 कुलपद 34 और अकाल देश में और भी भयंकर होता गया जब वो अन्न जो मिस्र देश से लाय थे समाप्त हो गया तब उनके पिता ने उनसे कहा फिर जाकर हमारे लिए थोड़ी सी भुजन वस्तुमों ले आओ तब यहुदा ने उससे कहा उस पुरुष ने हमको चितावनी दे कर कहा कि यदि तुम्हारा भाई तुम्हारे संग ना आए तो तुम मिरे सम्मुख ना आने पाओगे इसलिए यदि तू हमारे भाई को हमारे संग भेजे तब तो हम जाकर तेरे लिए भोजन वस्तु मोल ले आएंगे परन्तो यदि तू उसको ना भेजे तो हम ना जाएंगे क्योंकि उस पुरुष ने हमसे कहा कि यदि तुम्हारा भाई तुम्हारे संग ना हो तो तुम मेरे सम्मुख ना आने पाओगे तब इसराइल ने कहा तुमने उस पुरुष को ये बता कर कि हमारा एक और भाई है जो मुझसे बुरा बरताओ किया उन्होंने कहा जब उस पुरुष ने हमारी और हमारे कुटूंबियों की दशा को इस रिती पूछा कि क्या तुम्हारा पिता अब तक जीवित है क्या तुम्हारे कोई और भाई भी है तब हमने इन प्रश्णों के अनुसार उससे वर्णन्द किया फिर हम क्या जानते थे कि वो कहेगा कि अपने भाई को यहां लियाओ फिर यहुदा ने अपने पिता इसराइल से कहा उस लड़के को मेरे संग भीज दे कि हम चले जाएं इस से हम और तू और हमारे बाल बच्चे मरने ना पाएंगे वर्ण जीवित रहेंगे मैं उसका जामिन होता हूँ मेरे ही हाथ से तू से फिर लेना यदि मैं उसको तेरे पास पहुँचा कर सामने ना ख़ड़ा कर दूँ तब तो मैं सदा के लिए तेरा प्राधि ठहरूँगा यदि हम लोग विला मुना करते तो अब तक दूसरी बार लोट आते में उस पुरुष के लिए भेंट ले जाओ जैसे थोड़ा सा बलसान और थोड़ा सा मधू और कुछ सुगंध द्रव्य और गंधरस पिस्ते और बादान फिर अपने अपने साथ दूना रुपिया ले जाओ और जो रुपिया तुम्हारे बोरों के मुह पर रख कर फिर दिया गया था उसको भी लेते जाओ कदाचित ये भूल से हुआ हो और अपने भाई को भी संग लेकर उस पुरुष के पास फिर जाओ और सर्वशक्तिमान ईश्वर उस पुरुष को तुम पर दयालू करेगा जिससे कि वो तुम्हारे दूसरे भाई को और बिन्यामीन को भी आने दे और यदि मैं निर्वंश हुआ तो होने दो तब उन मनुश्यों ने वो भीट और दूना रुपिया और बिन्यामीन को भी संग लिया और चल दिये और मित्र में पहुँचकर युसुफ के सामने खड़े हुए उनके साथ बिन्यामीन को देखकर युसुफ ने अपने घर के अधिकारे से कहा उन मनुश्यों को घर में पहुँचा दो और पशु मार के भोजन तयार करो क्योंकि वे लोग दोपहर को मेरे संग भोजन करेंगी तब वो अधिकारी पुरुष यूसुफ के कहने के नुसार उन पुरुषों को यूसुफ के घर में ले गया जब वे यूसुफ के घर को पहुँचाए गए तब वे आपस में डर कर कहने लगे कि जो रूपिया पहली बार हमारे बोरों में फेर दिया गया था उसी के कारण हम भीतर पहुँचाए गए हैं जिससे वो पुरुष हम पर तूट पड़े और हमें वश में करके अपने दाज बनाए और हमारे गदों को भी छीन ले तब वे यूसुफ के घर के अधिकारी के निकट जाकर घर के द्वार पर इस प्रकार कहने लगे कि हे हमारे प्रभू जब हम पहली बार अन मोल लेने को आये थे तब हमने सराय में पहुँचकर अपने बोरों को खोला तो क्या देखा कि एक एक जन का पूरा पूरा रुपिया उसके बोरे के मुह पर रखा है इसलिए हम उसको अपने साथ फिर देते आये हैं और दूसरा रुपिया भी भोजन वस्तु मोल लेने के लिए लाए है हम नहीं जानते कि हमारा रुपिया हमारे बोरों में किसने रख दिया था उसने कहा तुम्हारा कुशल हो मत डरो तुम्हारा परमेशर जो तुम्हारे पिता का भी परमेशर है उसी ने तुमको तुम्हारे बोरों में धंग दिया होगा तुम्हारा रुपिया तुम उचको मिल गया था फिर उसने शिमौन को निकाल कर उनके संग कर दिया तब उस जनने उन मनुश्यों को यूसुफ के घर में ले जाकर जल दिया तब उन्होंने अपने पाउं को धोया फिर उसने उनके गदों के लिए चारा दिया तब यह सुनकर कि आज हम को यहीं भुजन करना होगा उन्होंने यूसुफ के आने के समय तक अर्थात दोपहर तक उस भेट को एकटा कर रखा जब यूसुफ घर आया तब वे उस भेट को जो उनके हाथ में थी उसके समय घर में ले गए और भूमी पर गिर कर उसको दंडवत किया उसने उनका कुशल पूछा और कहा क्या तुम्हारा वो बूरा पिता जिसकी तुमने चर्चा की थी कुशल से है क्या वो अब तक जिवित है उन्होंने कहा हाँ तेरा दास हमारा पिता कुशल से है और अब तक जिवित है तब उन्होंने सिर्व जुका कर फिर दंडवत किया तब उसने आखें उठा कर और अपने सगे भाई बिनियामीन को देख कर पूछा क्या तुम्हारा वो छोटा भाई जिसकी चड़्चा तुमने मुझे से की थी यही है फिर उसने कहा हे मेरे पुत्र परमेश्वर तुझ पर अनुक्रह करे तब अपने भाई के स्नेहस से मन भरानी के कारण और यह सोच कर कि मैं कहां जाकर रो यूसुफ फुर्ती से अपनी कोठिरी में गया और वहां रो पाड़ा फिर अपने मुझ धोकर निकल आया और अपने को शांत कर कहा भोजन परोसो तब उन्होंने उसके लिए तो अलग और भाईयों के लिए भी अलग और जो मिसरी उसके संग खाते थे उनके लिए भी अलग भोजन परोसा इसलिए कि मिसरी इबरियों के साथ भोजन नहीं कर सकते वरन मिसरी ऐसा करना गिरना समझते थे सो यूसुफ के भाई उसके सामने बड़े बड़े पहले और छोटे छोटे पीछे अपनी अपनी अवस्था के अनुसार करम से बैठाए गए यह देख विव विस्मित होकर एक दूसरे की ओर देखने लगी तब यूसुफ अपने सामने से भोजन वस्था उठा उठा कर उनके पास